हरी कृष्णा मैं भूवर नसुंदरी राता देविद असी जन्माश्टमी रेसिपी के साथ अपका हार्दिक स्वागत करती हूँ जन्माश्टमी को अब कुछी दिन बचे हैं और सभी लोग अपने तन, मन और धन से उनकी तैयारियों में जुट गए हैं और हम जानते हैं कि सब लोग ने लिश्ट बना लिया हुगा कि हम कौन से कौन से व्यनजन भोग लगाएंगे कुछ भोग जो हम बनाते हैं उसमें बहुत टाइम लग जाता है मगर हमें कुछ ऐसे भी instant व्यनजन भी चाहिए जो हम जल्दी से बना पाएं उसी को नजर रखते हुए जनमाश्टमी के त्योहार पर आज हम बनाने जा रहे हैं कलाकंद जो बनाना बहुत ही आसान है और डेलिशियस भी है इसमें हमें ज्यादा इंग्रेडियंट्स की जरूरत नहीं है सिफ तीन इंग्रेडियंट्स से ही हम इसे बनाएंगे और सब रेडि है तो जर्ष्ट पंद्रा मिनिट में बन जाएगी कलाकंद बनाने के लिए सबसे पहले पनीर बना लेंगे जिसके लिए धाई लिटर जितना गाई का दूद लिया है दूद को हमें एक उबाल आने देना है तो लो फ्लेम पर हम इसे बॉइल करेंगे दूद को बिच पिच में चलाते रहना है और दूद को फाटने के लिए यहाँ पर हमने लिया है पाँच टेबल स्पून जितना निग्बू का रस और उसमें हम मिलाएंगे आधा कब जितना पानी मिक्स कर लेंगे और इसे यूज करेंगे 8 से 9 मिनिट हो गई है और दूद में उबाल आ चुका है अब निमू का रस हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है सब एक साथ नहीं मिलाना है अभी हम 2 टेबल स्पून जितना डालेंगे बिक्स करेंगे और वेट करेंगे और दो टेबल स्पून जितना डालेंगे और मिक्स करके उसे चैक करते रहेंगे अब यहां पर 3-4 मेट हो गई है आप देख सकते हैं हरे कलर का पानी हो गया है यह बिलकुल परफेक्ट है अब हम श्टाव को बंद कर देंगे एक बर्तन के उपर एक श्ट्रेनर रख देंगे और उसके उपर एक कौटन का कपड़ा जो पतला वाला लिया है और पनीर को हमें चान लेना है इस तरह से पनीर परफेक्ट बनना बहुत ज़रूरी है तो वह खास ध्यान रखना है अब पानी की मदद से पनीर को अच्छे से हमें दो लेना है ताकि उसमें जो खटा पन है वह पुरा निकल जाएगा अब इसे धीरे से निचोड लेंगे ज्यादा जोड से नहीं करना है हलके हाथों से इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वह निकाल देंगे अब इस तरह से स्ट्रेनर पर एक घंटे के लिए छोड देंगे एक घंटा हो चुका है आप इसका टैक्स्ट्र देख सकते है बहुत ही बढ़िया पानीर बनकर तैयार हुआ है इसे हम एक प्लेट में ट्रांसपर कर लेंगे अब इसको हाट से इस तरह से थोड़ा सब मसल देंगे ताकि जो बड़े बड़े चंग से वह न आ रहे है और स्मूद सा उसका टैक्स्ट्र हो जाएगा बिलकुल इसी तरह से अब इसे हम पैन में ट्रांसपर कर लेंगे पैन में हमने ले लिया है अभी श्टव को ओन नहीं करता है इसमें अब हम मिलाएंगे 400 ग्रम जितना कंडन्स मिल्क जो मिल्क में ही डाता है वही मिलाना है श्टव को बंद रखना है और दोनों चीजों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब देख सकते हैं इस तरह से हलका सब ट्रेस करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे अब श्टव अन करेंगे और लो फ्लेम पर ही इसे हमें कुप करना है इस तरह से प्रेस करेंगे तक एक स्मूद सा टेक्शर बन जाएगा उसका पांच मिनिट हो गई है हमें इसी तरह से चलाते रहना है थोड़ी दिर के लिए और पांच मिनिट के लिए कूक कर लेंगे इस रेसिपी में इस्तमाल की गई सारी सामगरी की लिस्ट हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती है आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं अभी यहां पर 12-13 मिनिट हो चुकी है, यहां पर हम मिलाएंगे एक कब जितना डेरी वाइटनर या फिर आप मिल्क पाउडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं, यहां पर हमने लिया है अमूलिया का डेरी वाइटनर क्योंकि उसमें सिर्फ दो ही इंग्रेडियंट्स रहते हैं, एक एक मिल्क सॉलिड्स और एक शुगर आप उपवास में भी इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर सकते ही हाधिये, इसमें बिल्कुल भी लॉंप्स नहीं दाने चाहिए, लोग फ्लेंपर है मिक्स करना है, हमें Along यहां पर 20 मिनिट हो गई है टोटल और हमें इस मिश्रण को थोड़ा सा गाढ़ा करना है तो लो फ्लेम पर ही इसे कुप करेंगे अब यह मिश्रण गाढ़ा हुचुका है आदा चम्मच जीतना इलाईची का पावडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे श्टॉब को बन कर लेंगे यहां पर एक मोल्ड लिया है उसमें एक बटर पेपर लगा देंगे और आदा चम्मच जी डालेंगे और चारू और से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे बारिक काटे हुए पिस्तर से गार्निश करेंगे थोड़े सी सुखी हुई गुलाब की पंखुडी है वह भी डालेंगे अब हमने जो कलाकंद का मिश्रन रेडी किया था वह उपर से डाल देंगे स्पेचुला की मदद से उसे अच्छे से से कर लेंगे हलका सा टैप करेंगे इस तरह से ग्रीस की हुई कटोरी से भी आप इसको स्मूध कर सकते हैं अब इसे 2 घंटे के लिए रूम टेंपरेचर पर ठंडा कर लेंगे 2 घंटे हो गए है और अच्छे से सैट हो चुका है कलाकंद चाकू की मदद से साइड में से स्क्रैप कर लेंगे इस तरह से अगर आपके वहाँ गर्मी ज्यादा है तो इसे दो घंटे की जगा पर तीन घंटे भी रखना पड़ सकता है अन्मोल्ड कर लेंगे बटर पेपर को हलके हाथों से निकाल देंगे आप देख सकते कितना खुबसूरत लग रहा है आप चाहें तो इसे रेफ्रेजरेटर में भी दो घंटे के लिए सेट कर सकते हो मगर बाहर भी अच्छे से वह सेट हो जाता है हमारा कलाकंद बिल्कुल तयार है आप इसे देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पीस बनकर रेडी हो गया है आप इसे दो दिन के लिए बाहर रूम टेफ्रेजर पर रख सकते हैं और रेफ्रेजरेटर में वन विक तक स्टोर कर सकते हैं तुलसी पत्र रखकर ठाकोर जी को भोग अरपन करेंगे श्रीले प्रवबाजी बताते हैं कि भगवान के वक्त सभी प्रकार के पापु से मुक्त हो जाता है क्योंकि वे यगना में अरपित की बोजन या प्रशाद को ही खाते हैं अगर आपको प्रशाद की रेसिपीस अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बाजु में दिए गए बेल आइकोन पर क्लिक कीजिए ताकि प्रशाद की रेसिपीस आपको मिलती रहे हमेशा जब ये हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे